29 सितंबर के Gurukulprep डेली पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। अपडेट एक महत्वपूर्ण दिन। विश्व हृदय दिवस 29 सितंबर। विश्व हृदय दिवस एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम है जो हृदय रोगों सीवीडी के बारे में जागरूकता बढ़ाने और विश्व स्तर पर हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए 29 सितंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यह व्यक्तियों, सरकारों और स्वास्थ्य संगठनों के लिए हृदय संबंधी स्थितियों को रोकने के लिए सक्रिय उपाय करने के लिए एक अनुस्मारक के रूप में कार्य करता है, जो दुनिया भर में मृत्यु का प्रमुख कारण बना हुआ है। विश्व हृदय दिवस 1999 में विश्व हृदय संघ डब्ल्यूएचएफ द्वारा विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यूएचओ के सहयोग से स्थापित किया गया था। पहला आधिकारिक कार्यक्रम 24 सितंबर 2000 को हृदय रोग और स्ट्रोक के बढ़ते बोझ को उजागर करने के लिए हुआ था। 2024 से 2026 तक अभियान यूज हार्ट फॉर एक्शन विषय पर केंद्रित होगा। अपडेट दो, समझौता। भारत और उज्बेकिस्तान ने ताशकंद में द्विपक्षीय निवेश संधि पर हस्ताक्षर किए। भारत और उज्बेकिस्तान ने एक द्विपक्षीय निवेश संधि बिट पर हस्ताक्षर किए हैं, जो प्रासंगिक अंतर्राष्ट्रीय उदाहरणों और प्रथाओं के आलोक में दोनों देशों के निवेशकों को उचित सुरक्षा का आश्वासन देती है। वित्त मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और उज़्बेक उप प्रधानमंत्री खोदजेव जमशीद अब्दुखाकिमोविच ने ताशकंद में संधि पर हस्ताक्षर किए। मंत्रालय ने कहा, बिट पर हस्ताक्षर आर्थिक सहयोग बढ़ाने और अधिक मजबूत और लचीला निवेश वातावरण बनाने के लिए दोनों देशों की साझा प्रतिबद्धता को दर्शाता है। अपडेट तीन, पुरस्कार। Deepak C. मेहता 2023 के लिए आईसीसी लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित। दूरदर्शी उद्योगपति और नेता Deepak C Mehta, Deepak nitrite limited के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक को मुंबई में उनसठवें आईसीसी वार्षिक पुरस्कार समारोह में भारतीय रासायनिक परिषद आईसीसी द्वारा प्रतिष्ठित लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ICC lifetime achievement award Mehta के जिम्मेदार रसायन विज्ञान के अथक प्रयास को स्वीकार करता है, एक दर्शन जो उन्होंने अपने पूरे करियर में अर्जित किया है, जो रासायनिक उद्योग के भीतर स्थायी और नैतिक प्रथाओं पर जोर देता है।
अपडेट चार। अंतर्राष्ट्रीय भारत ग्लोब नेटवर्क संचालन समिति में निर्वाचित। बहुस्तरीय मतदान प्रक्रिया के बाद बीजिंग में आयोजित पूर्ण सत्र के दौरान भारत को 15 सदस्यीय ग्लोब संचालन समिति के लिए चुना गया। ग्लोब नेटवर्क अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए एक महत्वपूर्ण मंच है और भारत की भागीदारी सीमापार वित्तीय अपराधों और भ्रष्टाचार से निपटने के अपने प्रयासों को मजबूत करेगी। भ्रष्टाचार निरोधक कानून प्रवर्तन प्राधिकारों के वैश्विक परिचालन नेटवर्क ग्लोब नेटवर्क वर्ष 2020 में भारत द्वारा समर्थित जी बीस की एक पहल थी। अब इसके 121 सदस्य देश और 219 सदस्य प्राधिकरण हैं। अपडेट पाँच अंतर्राष्ट्रीय। मलेशिया के Shah Alam Stadium को सुरक्षा चिंताओं के बीच ध्वस्त कर दिया गया। मलेशिया का प्रतिष्ठित Shah Alam Stadium, जिसमें कभी अस्सी हजार लोगों की क्षमता थी, सुरक्षा चिंताओं और खराब रखरखाव के दौर के कारण ध्वस्त कर दिया गया है। कभी दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियमों में से एक रहे इस स्टेडियम को 2020 में असुरक्षित घोषित कर दिया गया था। जुलाई 2024 की शुरुआत में विध्वंस शुरू हुआ। मई 2025 तक पूरी तरह से निराकरण की उम्मीद है। स्टेडियम, जिसने 2017 सी खेलों और बॉन जोवी, डीप पर्पल और मरून पाँच द्वारा संगीत कार्यक्रमों सहित प्रमुख कार्यक्रमों की मेजबानी की, को Shah Alam sports complex K S S A द्वारा प्रतिस्थापित किया जाएगा। पैंतीस हजार से पैंतालीस हजार की बैठने की क्षमता वाली नई सुविधा मुख्य रूप से फुटबॉल मैचों पर केंद्रित होगी। अपडेट छह अंतर्राष्ट्रीय। Shigeru Ishiba होंगे Japan के अगले प्रधानमंत्री। पूर्व रक्षा मंत्री और लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी एलडीपी के नेता Shigeru Ishiba को Japan के अगले प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है, जो फुमियो किशिदा की जगह लेंगे। चुनावों में Ishiba और राष्ट्रवादी साने ताकाइची के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिली, जिससे यह दशकों में सबसे अप्रत्याशित चुनावों में से एक बन गया। Ishiba की एलडीपी ने पूरे युद्धोत्तर काल में Japan के राजनीतिक परिदृश्य पर अपना वर्चस्व कायम रखा है। एक अनुभवी सांसद, Japan के पूर्व रक्षा मंत्री, एलडीपी के नेता और अब Japan के प्रधानमंत्री सड़सठ वर्षीय Ishiba ने सुरक्षा मुद्दों और देश के ग्रामीण समुदायों के पुनरुद्धार पर बड़े पैमाने पर काम किया है। अपडेट सात विविध। Dwayne ब्रावो ने क्रिकेट से लिया संन्यास। वेस्टइंडीज के दिग्गज हरफनमौला खिलाड़ी Dwayne ब्रावो ने चोट के कारण कैरेबियाई प्रीमियर लीग सीपीएल के अंतिम सत्र के बाद क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है।
अगले महीने 41 साल के होने जा रहे ब्रावो के नाम टू जीरो क्रिकेट में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज का रिकॉर्ड है। उन्होंने 2021 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया था और पिछले साल इंडियन प्रीमियर लीग को अलविदा कह दिया था। पिछले एक साल में ब्रावो ने चेन्नई सुपर किंग्स सीएसके और अफगानिस्तान क्रिकेट टीमों के साथ भूमिकाएं निभाते हुए कोचिंग में प्रवेश किया। सीपीएल में ब्रावो का विदाई अभियान छोटा हो गया जब मैच के सातवें ओवर में सेंट लूसिया किंग्स के कप्तान फाफ डु प्लेसिस का कैच लेने के प्रयास में उन्हें चोट लग गई। अपडेट आठ, विज्ञान और प्रौद्योगिकी। पीएम मोदी ने लॉन्च किए तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटरों को वर्चुअल तरीके से लॉन्च किया, जो राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन एनएसएम के तहत वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति के लिए भारत के प्रयासों में एक महत्वपूर्ण कदम है। 130 करोड़ रुपए की लागत से स्वदेशी रूप से विकसित सुपर कंप्यूटरों को पुणे, दिल्ली और कोलकाता में कई वैज्ञानिक विषयों में अग्रणी अनुसंधान चलाने के लिए तैनात किया गया है। परम रुद्र सुपर कंप्यूटर उच्च प्रदर्शन कंप्यूटिंग एचपीसी में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के भारत के लक्ष्य का हिस्सा है, जो विभिन्न क्षेत्रों में उन्नत वैज्ञानिक अनुसंधान का समर्थन करेगा। अपडेट नौ, विज्ञान और प्रौद्योगिकी। केंद्रीय मंत्री श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बेंगलोर के सी डॉट में पाँच G open RAN testing lab का उद्घाटन किया। संचार मंत्री श्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने हाल ही में centre for development of telematics C dot Bengaluru campus का दौरा किया और पाँच जी ओरन परीक्षण प्रयोगशाला का उद्घाटन किया। बाद में उन्होंने बेंगलुरु मुख्यालय में Tejas centre of excellence for wireless communications का उद्घाटन किया। उन्होंने कंपनी का स्वदेशी रूप से डिजाइन किया गया बत्तीस टी बत्तीस आर मैसिव मीमो रेडियो भी लॉन्च किया, जो पाँच जी मिडबैंड स्पेक्ट्रम का उपयोग करके एक plus G B P S download गति देने में सक्षम है। उन्होंने बेंगलुरु कैंपस में सी डॉट द्वारा विकसित ओपन रैन आधारित पाँच जी रेडियो का उपयोग करते हुए पाँच जी कॉल भी देखी। अपडेट दस, शिखर सम्मेलन और सम्मेलन। भारत दिल्ली में विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा डब्ल्यू टी एस ए की मेजबानी करेगा। भारत अक्टूबर 2024 में विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा डब्ल्यू टी एस ए की मेजबानी करने के लिए तैयार है, जो वैश्विक दूरसंचार में एक ऐतिहासिक घटना है। यह पहली बार है जब यह महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आईटीयू सम्मेलन देश में आयोजित किया जाएगा।
तैयारी में दूरसंचार विभाग डॉट ने छात्रों को शामिल करने और वैश्विक संचार के भविष्य पर चर्चा को बढ़ावा देने के लिए दिल्ली, बेंगलुरु और हैदराबाद सहित प्रमुख शहरों में डब्ल्यू टी एस ए 2024 आउटरीच सत्रों की एक श्रृंखला शुरू की है। नई दिल्ली में अक्टूबर के 14 से 24 तक निर्धारित डब्ल्यू टी एस ए 2024 190 से अधिक देशों के प्रतिनिधियों को एक साथ लाएगा।